पैगंबरी गेहूं है जो वन ऑफ the oldest हमारे देश की आप इसको बोल सकते हो। कितना छोटा साइज़ है इसका, तो इसके छोटे साइज़ होने के कारण ये इसको आप बोल सकते हो कि कम लो शुगर वाली गेहूं है। इसकी बल्ली जो है वो भी काफ़ी छोटी होती है कंपेयर टू जो अपने जो नॉर्मल जो गेहूं है जो बड़े साइज़ की है, तो उसी हिसाब से इसका वज़न भी कम रहेगा। अगर वज़न कम रहेगा तो किसान को वही नुकसान है, तो उस नुकसान को कवर करने के लिए आप इसका जो प्राइस है उस हिसाब से लगा सकते हो। तो ये सारी बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ <clears throat> कि ये बहुत हेल्दी होने का कारण ही इसका छोटा साइज़ है। इसमें बहुत कम मैदा मिलेगा आपको, ज़्यादा फाइबर मिलेगा। तो ये तो थोड़ी आप मैं मैं कोई इतना इसका जो ज़्यादा कोई इसके बारे में जानकारी नहीं रखता, बट जो आपको नज़र आ रहा है कि आपको जो दिख रहा है कि वाकई इसमें मैदा कम है, तो ऑब्वियसली वो अपनी health के लिए बहुत अच्छा होगा। आज के युग में हमने बहुत कुछ ऐसा जो पुरातन जो है वो आ, हमने जो बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिनमें से मैं समझूंगा कि एक जो है वो चक्की है। आज का युवा जो है वो junk food खा के और बाद में जिम जा रहा है, वहाँ जाके एक्सरसाइज कर रहा है, डंबल उठा रहा है। क्या लॉजिक है इन बातों का? क्या आप पंद्रह मिनट आपकी चक्की से ये एक्सरसाइज नहीं है? क्या अगर आपने अच्छा खाया हो तो आपको उतनी एक्सरसाइज की ज़रूरत भी नहीं है? अगर हम चाहें तो पॉसिबल है। जैसे हम जिम के लिए दो घंटे, डेढ़ दो घंटे लोग निकाल रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि जिम नहीं जाना चाहिए, जिम जाना चाहिए, परंतु उसके साथ साथ आपको इन चीज़ों का भी बहुत ज़रूरी, आप इन चीज़ों का ख्याल रखो। बदलाव मैं सोचता हूँ मेरे देखते देखते इतना बदलाव आ गया है कि हमारे घर में पहले सर्दियों में कम से कम तीन महीने बाजरे की रोटी बनती थी। आपको अच्छी लगे ना लगे, हम भी कई बार ऐसे हल्ला गुल्ला करते थे कि ये सीमेंट वाली है, ये दिखने में, क्योंकि वो सीमेंट जैसी दिखती है, परंतु हमें खानी पड़ती थी और हमारे पास कोई अल्टरनेट नहीं था। और आज अगर आप देखो कि बच्चों को अगर आप ये चीज़ से मना कर रहे हो तो वो ज़िद करते हैं, तो फिर आज की हमारी जो माँ बहनें हैं वो बेचारी उठा के कुछ ना कुछ ऐसा पैकेट दे दिया कि बेटा ये खा ले, चलो रहने दो, नहीं इसको ये अच्छा नहीं लगता। परंतु हमें इन चीज़ों पर पूरा ध्यान देना चाहिए कि बदलाव कितना आ चुका है। जैसे गर्मियों में अगर आपको ध्यान हो कि बेसन की रोटी, चने का जो aata है, उसको हम कम से कम तीन चार महीने जो गर्मियों में हम वो कंज्यूम करते थे। तो अगर हम इसका एक डायग्राम बनाएं, इसका अगर हम एक सर्कल में इसको पूरी चीज़ को डिवाइड करें कि <clears throat> अगर पहले हम छः महीने aata खाते थे तो आज के टाइम में हम अठारह महीने खा रहे हैं। इसकी कैलकुलेशन आपको कैसे जो इसकी बनाते हैं हम कैलकुलेशन कि तीन महीने तो हमने बेसन खाना बंद कर दिया और तीन महीने हमने बाजरी की रोटी खानी बंद कर दी, और उसकी जगह किसने ली? जैसे सुबह आप नाश्ता करते हो तो नाश्ते के साथ आप वही या तो आप बिस्कुट ले रहे हो, कुकीज़, या आप ब्रेड ले रहे हो ब्रेकफास्ट में, और फिर लंच में आप रोटी ले रहे हो। अगर अगर रोटी नहीं ले रहे हो तो आप कोई बर्गर पिज़्ज़ा ले रहे हो। फिर आप जो जो आपका स्नैक टाइम है वहाँ फिर आप कुछ ना कुछ ऐसा कुछ भुजिया ले रहे हो या कोई भी ऐसी चीज़ें जो खा रहे हो, तो ये, और फिर डिनर में आप फिर दोबारा रोटी ले रहे हो। तो ये अगर आप ये देखो ना कि कितनी बार हमने उसको आटे को या मैदे को कंज्यूम किया। aata बुरी चीज़ नहीं है, परंतु हमारे खाने के तरीके बदल गए हैं। वो तरीकों पे अगर हमने अभी ध्यान नहीं दिया तो बहुत छोटी छोटी उम्र में बच्चों को दिक्कतें आ रही हैं। आ, मैं कोई डॉक्टर तो हूँ नहीं, परंतु हमें जो नज़र आ रहा है, हमें दिख रहा है कि डायबिटीज़ हो रही है छोटे बच्चों को, पहले इतनी नहीं थी। मेरे दादी जी की उम्र अभी अट्ठानवे है, तो अनुमान लगा सकते हैं हमारे और भी जो पूर्वज हैं उनका खाना जो है वो बहुत ही ऐसे शुद्ध और बहुत अच्छी चीज़ें, और पूरा एक जो पैकेज था, पूरी दिनचर्या थी, फिज़िकल वर्क था, तो ये सारी बातें उसमें आती हैं। अब एक ऐसी भी बात है कि जैसे दूध बहुत अच्छी चीज़ है, परंतु अगर आप पूरे दिन में दूध कंज्यूम करते रहोगे, कभी दही ले लिया, कभी लस्सी ले ली, कभी छाछ और कभी आपने पनीर ले लिया, आप कंटिन्यू उस चीज़ को अगर आप ले रहे हो तो डेफिनेटली वो आपको, आपके शरीर को नुकसान पहुंचाएगी। तो एक पूरा पैकेज बनना चाहिए ना कि कैसे हम पूरे दिन की जो diet है वो कैसे उसको अलग अलग भागों में और समय के हिसाब से, जैसे इससे पहले अगर आप बात करो raagi, कुछ एरियाज़ में जैसे हमारे जो बिहार है वहाँ raagi की रोटी बनती है, उसका सीज़न होता है कि, क्योंकि जो मैंने जिक्र किया कि बेसन, जैसे हम राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो आप पंजाब, हरियाणा, राजस्थान ये एरिया में आप देखोगे कि एक ही एक ही सा वेदर है और एक जैसा ही खाना पीना है। तो अलग अलग हमारे स्टेट्स में, जैसे कर्नाटक में या कुछ जो महाराष्ट्र का एरिया है उधर लोग ज्वार की रोटी भी खाते हैं।
और जैसे आंध्रा में आ, कोडो मिलेट, कोदरा जिसको बोलते हैं, रेड टेल फॉक्स मिलेट, कंगनी, स्वांग, ये सारे आंध्रा साइड और इधर तमिल में ये सब जितने भी मिलेट्स हैं ये सारे चलते हैं।
तो ऐसे अगर हम सभी जो अनाज हैं उनको अगर उनको हिस्से का जो हमारी बॉडी को अलग अलग इनका जो आपको सामान चाहिए वो अलग अलग आप सभी तरह का कंज्यूम कर रहे हो तो ये दिक्कतें नहीं आने वाली। तो यही एक सबसे बड़ा कारण मानता हूँ कि जो हमारे इन चीज़ों ने, जो मैदे ने घर कर लिया है हमारे शरीर के अंदर, तो अगर जैसे हमारा, जैसे आप समझो कि ये शरीर जो है ये घोड़ी है और इस पे जो असवार है जो आपकी आत्मा है, तो सबसे पहले आपने अपनी जिस आत्मा ने जिस शरीर के ऊपर या जिस घोड़ी के ऊपर सवारी करनी है वो उस उसकी health सबसे ज़रूरी है। तो इस घोड़ी को, इस शरीर को आपने पूरा तंदुरुस्त रखना है, इन सभी बातों का ध्यान करना है। तो दोस्तों, जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका हमारा रब राखा।